नमस्कार दोस्तों, प्रावड इंडिया की ब्लॉग में आपका स्वागत है और जैसे कि आप जानते हैं कि अभी कुछ दिनों में ही नवरात्री का उत्सब शुरू होने वाला है और मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं इन दिनों आपको 51 शक्तिपीटों से परिचित करवाँ तो आज की इस एपिसोड में सबसे पहले मैं आपको माता हिंगलाज का शक्तिपीट जो पाकिस्तान में है यानि की ब्लूचिस्तान में है मैं उसके बारे में आपको जानकारी दे रही हूँ आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा तो मेरे साथ अंतक बने रहे और सुनिए गाथा माता हिंगलाज की तो दोस्तों माता सती के 51 शक्तिपीटों में से एक शक्तिपीट पाकिस्तान के कबजेवाले ब्लूचिस्तान में स्थित है इस शक्तिपीट की देखरेक मुस्लिम करते हैं और वे इसे चमतकारी स्थान मानते हैं इस मंदिर का नाम है माता हिंगलाज का मंदिर पाकिस्तान के कबजेवाले ब्लूचिस्तान क्षित्र में स्थित माहिंगलाज मंदिर में हिंगलाज शक्ति पीट का प्रतिरूप देवी की प्राचीन दर्शनिये प्रतिमा विराजमान है माता हिंगलाज की ख्याती सिर्फ कराची और पाकिस्तान ही नहीं अपीतू पूरे भारत में है नवरात्री के दोरान तो यहां पर नौ दिनों तक शक्ति की उपासना का विशेश आयोजन होता है सिंद कराची के लाखों सिंदी हिंदू शर्धालों यहां माता की दर्शन को आते हैं भारत से भी प्रतिवर्श एक दल यहां दर्शन के लिए जाता है पाकिस्तान के ब्लूचिस्तान राज्य में हिंगोल नदी के समीप हिंगलाज क्षेत्र मिस्थित हिंगलाज माता मंदिर हिंदू भक्तों की आस्ता का प्रमुख केंद्र और प्रधान इक्यावन शक्ति पीठों में से एक है हिंगोल नदी और चंद्र को पहाड पर स्थित है सुर्मे पहाडियों की तलहटी में स्थित ये मंदिर इतना विख्यात है कि यहां वर्ष भर मेले जैसा मोहौल रहता है पराणिक कथा नुसार जब भगवान शंकर माता सती के मृत शरीर को अपने कंधे पर लेकर तांडव निर्थ्य करने लगे तो ब्रह्मान को परलाई से बचाने के लिए भगवान विष्णु ने अपने सुधर्शन चक्र से माता के मृत शरीर को 51 भागों में काट दिया मानतों के अनुसार हिंगलाच ही वैस्थान है जहां माता का सिर्गिरा था जनशुरुती है कि मर्यादा पुर्शतम भगवान श्रीराम भी यात्रा के लिए इस सिध पीट पर आये थे हिंदू द्रम गरंतों के नुसार भवान परशुराम के पिता ने यहां घोर तब किया था उनके नाम पर आसाराम नामक स्थान अब भी यहां मौजूद है माता हिंगलाश मंदिर में पूजा उपासना का बड़ा महत्व है कहा जाता है कि इस प्रसिद मंदिर में माता की पूजा करने को गुरु गोरकनात, गुरु नानक देव, दादा मखान जैसे महान अध्धात्मिक संत आचुके है यहां का मंदिर गुफा मंदिर है, उची पहाड़ी पर बनी एक गुफा में माता का विग्रह रूप विराशमान है, पहाड की गुफा में माता हिंगलाश देवी का मंदिर है, जिसका कोई दरवाजा नहीं है मंदिर की परिक्रम में गुफा भी है, यातरी गुफा के एक रास्ते से दाखिर होकर दूसरी और निकल जाते हैं मंदिर के साथ ही गुरु गुरुकनात का एक जर्ना है, मान्यता है की माता हिंगलाश देवी यहां सुभा स्नान करने आती है हिंगलाश मंदिर को नानी पीर का स्थान भी कहा जाता है जब पाकिस्तान का जनम नहीं हुआ था और भारत की पश्टिम सीमा, अफगानिस्तान और इरान थी उस समय हिंगलाश तीर्थ हिंदूओं का परमुक तीर्थ तो था ही बलूचिस्तान के मुसल्मान भी हिंगलादेवी की पूजा करते थे और उन्हें नानी कहकर मुसल्मान भी लाल कपड़ा, अगरबती, मौमबती, इत्र और सिर्णी चड़ाते थे हिंगलाश शक्तिपीट हिंदूओं और मुसल्मानों का स्युक्त महातीर था हिंदूओं के लिए ये स्थान एक शक्तिपीट है और मुसल्मानों के लिए ये नानी पीर का स्थान है कहते हैं मुसलिम काल में इस मंदिर पर मुसलिम आकरमन कारियों ने कई हमले किये लेकिन स्थानिया हिंदू और मुसल्मानों ने इस मंदिर को बचाया कहते हैं कि जब यह हिस्सा भारत के हातों से जाता रहा तब कुछ आंतकवादियों ने इस मंदिर को क्षती पहुंचाने का प्रियास किया था लेकिन वे सभी की सभी हवा में लटके हुए मिले थे इस मंदिर से जुड़ी एक और मान्यता है कहा जाता है कि हर रात इस स्थान पर सभी शक्तियां एकत्रित होकर रास रचाती हैं और दिन निकलते हिंग लाज माता के भीतर समा जाती हैं इस मंदिर पर गहरी आस्था रखने वाले लोगों का कहना है कि हिंदू चाहे चारों धाम की यात्रा क्यों ना कर ले काशी के पानी में स्नान क्यों ना कर ले आयोध्या के मंदिर में पूजा पाठ क्यों ना कर ले लेकिन अगर वे हिंगलाज देवी की दर्शन नहीं करता तो यह सब व्यर्थ हो जाता है जो इस्त्रियां इस स्थान का दर्शन कर लेती हैं उन्हें हजियानी कहते हैं उन्हें हर धार्मिक स्थान पर सम्मान के साथ देखा जाता है माता के मंदिर के ठीक बाहर अंगारों का बाड़ा बनाया जाता है ये मंदिर के बाहर 10 फीट लंबा बनाया जाता है और उसे धदकते हुए अंगारों से भरा जाता है जिस पर मनत धारी चल कर मंदिर में पहुँचते हैं और ये माता का चमतकार ही है कि मनत धारी को जरा भी पिड़ा नहीं होती और ना ही शरीर में किसी प्रकार का नुकसान हो एक बार यहां माता ने प्रकट होकर वर्दान दिया था कि जो भी भक्त इन अंगारों पर चलेगा मैं उसकी मनोकामना पूरी करूंगी हरांकि आजकर ये बंद कर दिया गया है एक पुरानी कथा के अनुसार यहां पर हिंगोल नाम का एक कबिला राज करता था हंगोल बहदुर राजा था लेकिन उसके दरबारी उसे पसंद नहीं करते थे राजा की वजीर ने राजा को कई बुरे कर्मों की लत लगा दी थी जिससे कबिले के लोग परिशान हो गए थे तब उन्होंने देवी से राजा को सुधारने की प्रातना की और माता ने उनकी प्रातना सुन ली इस तरह से कबिले की परतिष्ठा बरकरार रही तब ही से यहां देवी को हिंगलाश माता की नाम से जाना जाता है इस सिदपीठ की यात्रा के लिए दो मार्ग हैं एक पहाड़ी तथा दूसरा मरुस्थली यात्री जथा कराची से चलकर लस्वेल पहुँचता है और फिर लेयारी माता हिंगलाश देवी की यात्रा कठिन है क्योंकि रास्ता काफी उबर खाबड है इसके दूर दूर तक अबादी का कोई भी नामों निशान नजर नहीं आता है कराची से 6-7 मील चलकर हाब नदी पड़ती है यहीं से हिंगलाश की यात्रा शुरू होती है यहीं शपत ग्रहन की क्रिया संपन होती है यहीं पर लोटने तक की अबदी तक के लिए सन्यास ग्रहन किया जाता है यहीं पर छड़ी का पूजन होता है और यहीं पर रात में व इसके आगे रेत की एक शुश्क बरसाती नदी है इस इलाके की सबसे बड़ी नदी हिंगोल है जिसके निकट चंद्रकूप पहाड़ है चंद्रकूप तथा हिंगोल नदी के मध्या लगभग 15 मील का फांसला है हिंगोल में यात्री अपने सिर के बाल कटवा कर पूजा करते हैं तथा यग्योपवित पहनते हैं इसके बाद गीत काकर अपनी शर्धा को व्यक्त करते हैं मंदिर की यात्रा के लिए यहां से पैदल चलना पड़ता है क्योंकि इसके आगे कोई सड़क नहीं है इसलिए ट्रक या जीब पर ही यात्रा की जा सकती है हिंगोल नदी के किनारे से यात्री माता हिंगलाज देवी का गुणगान करते हुए चलते हैं इसके आगे आसापुरा नामक एक स्थान आता है यहां यात्री विश्राम करते हैं यात्रा के वस्त्र उतार कर सनान करके साफ कपड़े पहन कर पुराने कपड़े गरीबों और जरूरत मंदों के हवाले कर देते हैं इसके थोड़ा आगे काली माता का मंदिर है इतिहास में उलेक मिलता है कि यह मंदिर दो हजार वर्ष पूरु भी यहां विद्यमान था इस मंदिर में एराधना करने के बाद यात्री हिंगलाज देवी के लिए रवाना होते हैं यात्री चड़ाई करके पहाड पर जाते हैं जहां मीठे पानी के तीन कुहें हैं इन कुहों का पवित्र जल मन को शुद करके पापों से मुक्ति दिलाता है इसके निकठी पहाड की गुफा में माता हिंगलाज देवी का मंदिर है जिसका कोई दरवाजा नहीं है मंदिर की परिक्र कोटनाथ का चश्मा है मानत है कि माता हिंगलाज देवी यहां सुभा स्नान करने आती है यहां माता सती कोट टरी रूप में जबकी भगवान भुले नाद भीम लोचन भैरव रूप में परतिश्ठित है माता हिंगलाश मंदिर परिसर में श्री गनेश, कालिका माता की प्रतिमा के अलावा ब्रह्म कुंड और तीर कुंड आदी प्रसिद तीर्थ है इस आदिशक्ति की पूजा हिंदूओं द्वारा तो की ही जाती है इन्हें मुसल्मान भी काफी सम्मान देते हैं हिंगलाश मंदिर में दाखिल होने के लिए पत्थर की स्रीडियां चैटने पड़ती है मंदिर में सबसे पहले श्री गनेश के दर्शन होते हैं जो सिध्धी देते हैं सामने की और माता हिंगलाश देवी की प्रतिमा है जो साक्षात माता वैश्णो देवी का रूप है दोस्तों आपको जानके शायद हरानी होगी कि हिंदू इसे जहां शक्ति पीठ मानते हैं वहीं मुस्लिम सम्प्रदाए के लोग इसे नानी का हज कहते हैं पाकिस्तान के मुस्लिम भी हिंगलाश माता पर आस्ता रखते हैं और मंदिर को सुरक्षा परदान करते हैं वे इस मंदिर को नानी का मंदिर कहते हैं मंदिर की प्रवंधक कमेटी में हिंदू और मुसलमान दोनों हैं तो दोस्तों अंत में मैं आपको हिंगलाज माता मंदिर से जुड़ी मुख्य कथा सुनाती हूँ सती जो प्रजापती दक्ष की पुत्री थी उनका विभा शिव जी से हुआ था क्योंकि सती का विभा उनकी इच्छा के विरुध हुआ था और दक्ष नहीं चाहते थे कि सती का विभा शिव से हो तो दक्ष ने एक महान यग्या का आयोजन किया लेकिन सती और शिव को नहीं बुलाया था बिन बुलाय ही सती यग्यस्तल पर पहुँच गई जहां दक्ष ने सती और शिव को अपमानित किया इस अपमान को सती बरदाश नहीं कर पाई और सती ने अपने चक्रों को सक्रिय करते हुए खुद को अगनी को समर्पित कर दिया सती अगनी में खुद को समर्पित कर देती है और उनकी मौत हो जाती है लेकिन उनकी लाश आग में नहीं जली शिव जी ने सती की मृत्यू का जिम्मेदार दक्ष को माना और शिव ने दक्ष को मार दिया और उन्हें पुनर जिवित जीवनदान देते हुए क्षमा कर दिया शिव सती की लाश के साथ पूरे ब्रम्हान में घूमते रहे अंत में भगवान विश्णु ने सती के शरीर को 108 भागों में बांट दिया जिसमें से 52 भाग पृत्वी पर और 6 ब्रम्हान के अन्य ग्रहों पर गिरे पृत्वी पर गिरे भाग अलग अलग शक्तिपीट बन और मानतों के अनुसर कहा जाता है कि सती का सिर हिंगलाश में गिरा था तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको हिंगलाश माता मंदिर का इतिहास हिंगलाश मंदिर कहां स्थित है और मंदिर का खुलने का समय क्या है और हिंगलाश मंदिर कैसे जाये जाये हिंगलाश माता की पूजा कैसे की जाये जैसे जुड़ी जानकारियां मैंने आपको दी हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों रिश्टेदारों को भी हिंगलाश माता मंदिर से जुड़ी जानकारी शेयर करें तो दोस्तों अब आप मुझे दीजे इसाज़त और अगले वीडियो में मैं आपको फिर से एक नए शक्तिपीट की जानकारी दूँगी तब तक के लिजे कीजे मेरा इंतजार धन्यवाद जैमात आदी झाल झाल झाल